प्रस्तुत है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा प्रायोजित कार्यक्रम किसान की बात।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक है कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना।
मिलेगा पेंशन का सहारा, कृषक ना होगा बेसहारा, जुड़ेगा खुशियों से नाता, कटेगा सुख से बुढ़ापा, सुरक्षित होगा अन्नदाता, सुरक्षित होगा अन्नदाता।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना से लघु सीमांत किसानों का भविष्य होगा सुरक्षित।
और 60 वर्ष की आयु से तीन हजार रूपए मासिक पेंशन होगी सुनिश्चित।
पचपन रुपए से दो सौ रुपए की मासिक किश्त देकर प्रवेश कर सकते हैं 18 से 40 वर्ष तक के किसान।
इस अंशदायक योजना में सरकार देगी बराबर का योगदान।
सभी किसान भाई बहन इस योजना के लाभ के लिए जन सेवा केंद्र में जाएं।
और अपना निशुल्क नामांकन कराएं।
प्रधानमंत्री किसान मान धन योजना अन्नदाता के परिश्रम को संबल, पेंशन से सुरक्षित उनका कर। कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी।
स्वागत है आप सभी का कार्यक्रम में। आकाशवाणी का 101.1 मेगाहर्ट्ज़ पर किसान की बात कार्यक्रम की एक और कड़ी लेकर आपके दो दोस्त हाजिर हैं। मैं हूं अरविंद और मेरे साथ हैं
मैं हूं आपके साथ कोमल भारती। और आज अरविंद जो हम कार्यक्रम का विषय लेकर के आए हैं वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाता है, क्योंकि जब हम बात करते हैं अपने कार्यक्रम में किसानों की, तो किसानों से जुड़ी हुई बहुत सारी बातें होती हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारी समस्याएं भी होती हैं। कई बार हमारे जो छोटे किसान होते हैं उनके सामने बहुत सारी समस्याएं होती हैं, जैसे कि कई बार मौसम से जुड़ी हुई समस्या होती है या कई बार आर्थिक स्थिति भी उनके लिए एक समस्या उत्पन्न कर देती है।
जी हाँ, सिर्फ जहाँ हम किसानों की बात करते हैं तो वहाँ सिर्फ फसल कैसे बेहतर हो, कीटनाशकों से कैसे बचाएं, बीज कहाँ से लें, कैसे करें, इसके अलावा और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो किसानों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं।
जी।
उसमें एक धन भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर आपका धन ही नहीं है, मूल नहीं है, तो आप कैसे अपनी खेती शुरू करें। बहुत सारी चीज़ें हैं जो सिर्फ बीज खरीदने के लिए नहीं, बहुत सारी चीज़ों के लिए आवश्यकता होती है। तो किसान के पास अगर हमेशा एक धन रहेगा जो कभी भी इस्तेमाल कर सके, तो वो एक, एक सुरक्षा की वो महसूस करता है कि वो कहीं ना कहीं से एक धन के लिहाज से वो सुरक्षित है कि अगर उसे अचानक कहीं भी कोई ज़रूरत पड़े तो उस पर हो।
जी।
पहले क्या होता था कि उनको या तो किसी से अपने रिश्तेदारों से उधार लेना पड़ रहा है या फिर बहुत लंबा चौड़ा बैंक का एक वो है तो उसके चक्कर में महाजनों के पास जाते थे कि बहुत आसानी से उपलब्ध नहीं होता था, जिससे उनकी फसल को नुकसान होता था और उनकी खेती में भी समस्याएं आती थी।
जी। बिल्कुल, और जब वो कभी महाजन के पास जाया करते थे तो वो सिर्फ महाजन के पास जाया नहीं करते थे, कई बार वो उनके चंगुल में फंस भी जाया करते थे।
जी हाँ, इसीलिए कई बार कहते थे कि मूल तो वहीं की वहीं है, लेकिन जो हम ऋण चुकाए जा रहे हैं तो मूल लेकिन खत्म नहीं हो रहा है।
हाँ। जी। तो इन्हीं सब समस्याओं को ध्यान में रखते हुए सरकार जो है समय समय पर किसानों के लिए बहुत सारी योजनाएं लेकर के आती है, फिर चाहे वो मिट्टी से जुड़ी हो, पानी से जुड़ी हो, और चाहे जैसे आज हम बात कर रहे हैं आर्थिक यानी कि वो धन से जुड़ी हुई समस्या हो, तो उसके समाधान के लिए भी सरकार जो है एक योजना लेकर के आई और उसे बैंकों के द्वारा हमारे किसानों तक पहुंचाया किसान क्रेडिट कार्ड योजना के माध्यम से।
जी हाँ, किसान क्रेडिट कार्ड एक ऐसी चीज़ है जो हमारे किसान भाइयों को बहुत ज़्यादा लाभ दे रही है और पिछले कई सालों से दे रही है। इसमें और भी सुधार किए जाते रहते हैं ताकि हमारे किसान भाइयों को कभी भी धन की वजह से अपनी खेती में कोई नुकसान ना हो, कुछ भी उन्हें तुरंत चाहिए वो तुरंत उपलब्ध हो। और आज का ये विषय है हमारा कि किसान क्रेडिट कार्ड किसानों के लिए लाभप्रद है।
जी अरविंद, किसान क्रेडिट कार्ड किसानों के लिए लाभकारी किस तरह से हो इस पर तो हम बात करेंगे ही, लेकिन हमारे किसानों को ना बहुत ज़्यादा कई बार डर लगता है कि वो किस तरीके से इसका इस्तेमाल कर सकते हैं या इसमें कौन कौन सी ज़रूरतें हैं जो वो अपनी पूरी कर सकते हैं खेती बाड़ी से जुड़ी हुई, या कौन कौन से किसान इसमें पात्रता रखते हैं, कितनी ज़मीन होनी चाहिए। तो इन सभी सवालों का जवाब जो है आज के इस कार्यक्रम में हमारे किसान मित्रों को मिलेगा और किसान के साथ साथ उन सभी लोगों को मिलेगा जो खेती बाड़ी ही नहीं करते बल्कि और भी कई क्षेत्र से जुड़े हुए हैं जो कि किसानी से ही संबंधित हैं।
जी हाँ, और इससे जुड़ा हुए आपके सभी सवालों का जवाब देने के लिए और इस पर और अधिक जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ विशेषज्ञ मौजूद हैं स्टूडियो में डॉक्टर सुनील कुमार। आप सहायक आयुक्त हैं कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय भारत सरकार में। सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
नमस्कार।
जी हाँ, और डॉक्टर साहब आपके सभी सवालों का जवाब देंगे और अगर आपका कोई भी सवाल है तो आप हमें सीधे स्टूडियो में कॉल कर सकते हैं हमारे नंबर पर।
बिल्कुल हमसे जुड़ सकते हैं आप, हमसे जिस टेलीफोन नंबर के माध्यम से जुड़ते हैं वो हम समय समय पर आप सभी को बताते ही रहते हैं। तो आज जो आप सभी के लिए टेलीफोन लाइन्स हमने ओपन की है वो है शून्य एक एक दो तीन चार दो एक शून्य आठ एक, यानी इस नंबर को आप डायल करते ही आप हमसे जुड़ जाएंगे और अपने इस किसान क्रेडिट कार्ड से संबंधित जो भी अपने सवाल हैं आप वो तैयार रखिए। डॉक्टर साहब हमारे यहाँ स्टूडियो में मौजूद हैं, आपके उन सभी सवालों का जवाब वो यहाँ पर देंगे।
जी हाँ, तो डॉक्टर सुनील, इससे पहले कि हमारे श्रोताओं की कॉल आए और उस पर अपनी जुड़ी हुई जो है जानकारी चाहें, एक सामान्य अर्थ में हम समझना चाहें, क्रेडिट कार्ड तो एक हम लोग भी इस्तेमाल करते हैं, जितने भी नौकरी पेशा हैं या फिर और भी लोग हैं। आमतौर बैंक आप जब अकाउंट खुलवाते हैं तो आजकल तो दे ही देते हैं कि क्रेडिट कार्ड फ्री है, लाइफ टाइम फ्री है, कीजिए उसमें। और बहुत सारे लोग इसमें जो है अच्छा नहीं मानते हैं कि आप लेते हो फिर बहुत ज़्यादा आपको इंटरेस्ट चुकाना पड़ता है।
वो क्रेडिट कार्ड और जो किसान क्रेडिट कार्ड है, क्या इसमें सिर्फ नाम का ही फर्क है, काम एक ही है, या फिर किस तरह से, आसान शब्दों में?
देखिए, ये किसान भाइयों के लिए ये एक ऋण मुहैया कराने का बनाया गया इंस्ट्रूमेंट है, किसान क्रेडिट कार्ड इसमें कहते हैं, जिसमें हम लोग जो सुविधा दिया हुआ है किसानों को कि आपकी जो क्रेडिट लिमिट है वो आपको दे दिया जाता है और एक कार्ड के माध्यम से आप कहीं भी इसका उपयोग कर सकते हैं। फ्रीडम है, पूरे आपको दिया गया है इस कार्ड में कि कहीं भी आप परचेज करें, कहीं भी आप कैश की ज़रूरत हो कैश निकालें और जब भी आपको जमा करना है तो जमा करें। तो इसमें आप अगर देखें कि नॉर्मल, जैसे आप अभी बता रहे थे कि नॉर्मल क्रेडिट कार्ड हम लोग यूज़ करते हैं और इसमें हम क्या अंतर है, तो नॉर्मल क्रेडिट कार्ड में भी हमें लिमिट मिलता है, इसमें भी एक हमें सीमा दी जाती है हर एक किसानों को कि कितनी आपकी सीमाएं हैं जो भी बैंक निर्धारित करती है। लेकिन उसमें क्रेडिट कार्ड में एक अवधि होती है कि एक महीने के अंदर में जमा किया जाता है।
जी।
किसान क्रेडिट कार्ड की अवधि जो होती है वो लंबी अवधि होती है। इसमें अवधि जो निर्धारित की जाती है कि किस कारण से क्रेडिट कार्ड लिया गया है, उस क्रियाकलाप को देखते हुए इसमें अवधि निर्धारित की जाती है, जो ज़्यादातर केसेस में एक वर्ष है।
जी, तो डॉक्टर साहब ये जो कार्ड है, हम किसान क्रेडिट कार्ड की बात कर रहे हैं, लेकिन हमने अपनी बातचीत में बात की थी कि किसान क्रेडिट कार्ड सिर्फ खेतीबाड़ी करने वाले लोगों के लिए ही नहीं है, बल्कि और भी बहुत सारे लोगों के लिए है। तो हम जानना चाहेंगे कि उसमें कौन-कौन से लोग शामिल हो सकते हैं।
देखिए, पहले ये किसान क्रेडिट कार्ड जो थे, जो केवल फसल उगाते थे, केवल जो फसल खरीफ में और रबी में जो फसल उगाते थे उसके लिए ही मिलता था।
जी।
अब इसमें बहुत सारे अलाइड एक्टिविटीज़ भी जोड़े गए। जैसे आपको पता होगा कि अब इसमें मत्स्य पालन और किसान जो करते हैं, मत्स्य पालन करते हैं, आपके जो डेयरी का फार्मिंग करते हैं इसके लिए है, जो सेरीकल्चर करते हैं, लैक कल्चर करते हैं, जिसमें और अलाइड एक्टिविटीज़ जिसको कहते हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों में किसान जो है अलाइड एक्टिविटी जो इसमें जो है अपनी इनकम बढ़ा सके, जिसके कारण से वो सारे एक्टिविटीज़ के लिए भी हम लोग ने सरकार ने सुविधा दी है कि आप किसान क्रेडिट कार्ड से धन मुहैया लें और उसके आधार पर आप अपनी इनकम को बढ़ाएं।
लेकिन जैसे डॉक्टर साहब आपने बोला कि खरीफ की फसल के लिए या रबी की फसल के लिए या आप कौन सी फसल लेते हैं, शायद उसके लिए इसकी एक लिमिट सीमा जो होती है वो तय होती है, लेकिन मत्स्य पालन अगर हमारा कोई किसान कर रहा है तो उसके लिए ये सीमा किस तरह से तय की जाती है?
देखिए, ये बैंकिंग जैसे आप बता रहे थे कि हर एक चीज़ों का हर एक क्षेत्र में आपकी पूंजी की कितनी आवश्यकता होती है, तो इसके लिए हर एक में एक बैंक बैंक जो है स्केल ऑफ फाइनेंस डीएलटीसी होती है, जो एक जिला में स्तर पर कमेटी है, वो हर एक Crops के लिए प्रति हेक्टेयर या प्रति यूनिट वो एक स्केल ऑफ फाइनेंस तय करती है और किसानों को उसमें है कि कितना उसमें खेत का है तो खेत लगा रहे हैं, किस फसल का लगा रहे हैं, या पशुपालन कर रहे हैं तो कितने पशुपालन कर रहे हैं। जैसे गाय भैंस के अगर पालन कर रहे हैं तो किसान बैंक देखते हैं कि कितने उनके पास यूनिट है, गाय कितने हैं, उसके में हर एक गाय के लिए वो एक प्रति वर्ष के लिए वो एक निर्धारित कर रखे हैं कि इतना खर्चा आता है, उस खर्चे के आधार पर उनकी स्केल ऑफ फाइनेंस निर्भर करती है। तो किसान भाई इसमें ये समझे कि जो चीज़ आप लगा रहे हैं उसका ब्यौरा आप किसान बैंक को दे, बैंक उसके आधार पर ही आपको ऋण एक लिमिट बनाएगी, उस लिमिट को आपके क्रेडिट कार्ड में डाल दिया जाता है और ये क्रेडिट कार्ड में से आप कभी भी इसको निकाल सकते हैं, यूज कर सकते हैं। और जो आपको चीज़ें हैं कि जब आप आपकी अवधि दी गई है कि इस अवधि तक में आपको समाप्त करनी है या, या आपको पूरी पेमेंट करनी है, तो किसान भाई कृपया उस पर ध्यान दें। अगर उस समय पर भुगतान करेंगे तो आपको अतिरिक्त छूट मिलेगी, जो सरकार जो है तीन प्रतिशत की अतिरिक्त छूट देती है।
जी, हम इसकी जो सीमा है उस पर भी आएंगे कि क्या सीमा है उसकी क्रेडिट कार्ड की और किस किस के लिए। लेकिन जैसे अभी आपने बताया कि आपको ब्यौरा देना होता है कि आपकी कितनी लागत होगी, क्या है, तो पशुपालन के लिए, मत्स्य पालन के लिए और जो सामान्य खेती है, यानी सबके लिए जो क्रेडिट लिमिट है, जो जिसे हम कहते हैं क्रय सीमा, वो अलग अलग होगी।
हाँ, एकदम अलग अलग होगी। जैसे आप देखेंगे, अगर मैं बात करूँ धान की तो मेरठ के लिए अलग होगी, अगर बनारस के देखेंगे तो अलग होगी, गाय में भी देखेंगे तो गाय में बहुत सारी प्रजातियां पाई जाती है, तो हर एक प्रजातियां का रख रखाव करने के लिए उसकी जो दूध की जो क्षमता होती है उसकी आवश्यकता को देखते हुए वो एक यूनिट बनाया जाता है हर एक जिलावार में। तो इसमें देखिए कि हर एक चीज़ों को ध्यान में रखा जाता है कि आप किस फसल को ले रहे हैं, अगर फसल ले रहे हैं तो किस जिले में ले रहे हैं, कैसा आपका क्षेत्र है, अगर पशुपालन कर रहे हैं तो पशुपालन में भी किस वेराइटी का, किस ब्रीड का आप ले रहे हैं। जैसे आप, आप गाय के लिए अलग है, बकरी पालन के लिए अलग है, मुर्गी पालन के लिए अलग है, मुर्गी पालन में भी आप देखेंगे तो हैचरी के लिए अलग है, वो बॉयलर के लिए अलग है।
जी।
तो जो आप क्रियाकलाप करते हैं जितनी अवधि होती है, जिसमें केवल ये देखना जाता है कि जब आप किसी चीज़ों को आप शुरू करते हैं बिजनेस, उगाते हैं या रखते हैं बिजनेस में, और जब आप मार्केट में ले जाके बेचते हैं, है ना, तो उस अवधि में कितने धन की आवश्यकता होती है, तो उस धन की आवश्यकता को एक कैलकुलेशन होता है और पूरे उसकी जो डीएलटीसी है, डिस्ट्रिक्ट लेवल टेक्निकल कमेटी, वो पूरी अध्ययन करती है सारे चीज़ों को कि क्या क्या इसमें आवश्यकता है हर एक जगह के लिए, हर एक ब्रीड के लिए, और उसके आधार पर ही निर्धारित करती है, ताकि इसमें ये चीज़ें सरकार देखती है कि हम ज़्यादा भी धन ना दें और किसी किसानों को कम धन भी ना मिले, जिसके कारण से उनको व्यवसाय या जो चीज़ चुने हैं उसमें किसी तरह की कठिनाइयाँ हो।
जी हाँ, इस पर भी और थोड़ी चर्चा हम करना चाहेंगे। अभी एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, उनसे जान लेते हैं उनका क्या प्रश्न है। हेलो जी, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
हेलो।
अपना नाम बताएं और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
सर राजेंद्र बोल रहा हूँ, करमपुरा दिल्ली से ही।
हम्म।
तो आम क्रेडिट कार्ड में और किसान क्रेडिट कार्ड में क्या फ़र्क है, थोड़ा सा प्लीज़ फिर से बताएं। और दूसरा सवाल मेरा ये है कि क्रेडिट कार्ड को इसका आवेदन करने के लिए क्या फॉर्मूला है, क्या तौर तरीका है, इसका रख रखाव, इससे फ़ायदे और नुकसान से भी ज़रा वाकिफ़ कराएं प्लीज़।
देखिए, ये क्रेडिट कार्ड जैसे आप बता रहे थे कि ये क्रेडिट कार्ड नाम है, तो क्रेडिट कार्ड में केवल ये है कि आप आम क्रेडिट कार्ड लेते हैं तो उसमें आपको जो है आपके इनकम, जिसके लिए जितना में आप रीपेमेंट करते हैं, किस व्यवसाय से जुड़े हैं, आप एनुअल आपकी इनकम कितना है, उसके आधार पर बैंक आपको कार्ड देती है।
क्रेडिट कार्ड में भी यही है कि आप क्या क्रियाकलाप करते हैं उसके आधार पर सारे चीज़ों को अध्ययन करते हुए बैंक भी आपको लिमिट देती है। इसमें एक चीज़ आप देखेंगे, केवल अंतर इतना ही है दोनों में कि आप जब जनरल क्रेडिट कार्ड की बात करते हैं तो उसको जो है आप मंथली आप पेमेंट करते हैं। इसमें एक पेमेंट पीरियड इसका बड़ा होता है कि एक साल के अंदर, छः महीने के अंदर, छः महीने से ज़्यादा ही होता है जो आप एक्टिविटी कर रहे हैं उसके आधार पर है। इसमें क्रेडिट कार्ड में क्या है कि आप जो जमा नहीं कर सकते, बीच बीच में जमा करते हैं, आपकी लिमिट बढ़ जाती है। तो इसमें हाइब्रिड इसको कर सकते हैं कि आपका एटीएम और क्रेडिट कार्ड के बीच का ये जो किसान क्रेडिट कार्ड है वो हाइब्रिड है, एक लिमिट में है। आप जब भी चाहे निकाले, जब चाहे जब जमा करें बैंक में, आपकी लिमिट में जुड़ जाएगी। जितना आपकी लिमिट बनी हुई है उतना ही पैसा जितना निकाला हुआ है उसी पर आपको ब्याज लगेगा। और ये सरकार इसलिए इसको दिया है कि आप क्रेडिट कार्ड में पढ़े लिखे लोग जो थे, पहले शहरी वाले लोग यूज करते थे, किसान भाइयों को भी उसी की तरह हम जो शहरी लोग यूज़ करते हैं या पढ़े लिखे लोग हैं जिनको सुविधा दी गई थी, जो सभी को आप देखेंगे किसान को अभी भी आपको नॉर्मल बैंक क्रेडिट कार्ड नहीं दे पाते हैं क्योंकि उनकी इनकम नहीं पता होता है। और इस किसान क्रेडिट के कार्ड के माध्यम से हम लोग उनको सरकार मुहैया कराती है कि उसी तरह की सुविधा किसान भाइयों को भी मिले। तो ये सरकार का पर्पस है। और जैसा भी बता रहे थे हम कि जिस कारण से आप खेती करते हैं, जिस फसल को उगाते हैं या जो व्यवसाय में आप जुड़े हैं, कृषि व्यवसाय में, आप डेयरी में हैं, फिशरी में हैं, मत्स्य पालन में है या फिर आप पोल्ट्री में हैं, तो इसके आधार पर या सेरीकल्चर में है, लेग कल्चर में है, तो ये सारी जो एक्टिविटी आप जो जो क्रियाकलाप है उसमें जो धन की आवश्यकता होती है वो धन की आवश्यकता के लिए एक पैमाना है जिला लेवल पर, उसी पैमाने के आधार पर आपका जो है लिमिट बनाया जाता है, उसको आप उपयोग कर सकते हैं। एटीएम से भी उपयोग कर सकते हैं और जो है जाके खरीद सकते हैं उस कार्ड से।
उम्मीद है कि राजेंद्र जी को उनके सवाल का जवाब मिल गया होगा। डॉक्टर साहब, एक और श्रोता हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर हैं, आइए उनसे भी पूछ लेते हैं कि उनका प्रश्न क्या है। हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम किसान की बात में।
हेलो, नमस्कार जी।
अपना परिचय दें और अपना प्रश्न करें।
सर सवाल ये है कि किसान से जो किसानी से जो जुड़े हुए हैं वो सभी किसान जो है उनके लिए जो सरकार की तरफ से क्या क्या मदद मिल सकती है ताकि किसानों का जो जीवन स्तर है वो ऊंचा उठ सके और उनकी कमाई में इजाफा हो सके। मैं पत्रकार हूँ, अमृतसर से बोल रहा हूँ। अपना यही समाज सेवा करते हैं हम लोगों को सही राह पे जो उनको जानकारी देते हैं।
जी हाँ, ये जो क्रेडिट कार्ड है जो किसानों के लिए लाभकारी, इसी पर हम चर्चा भी कर रहे हैं कि किस तरह से आप सस्ते में ऋण ले सकते हैं और आप किसी भी उसमें इस्तेमाल कर सकते हैं। और डॉक्टर साहब, हम लोग बात कर रहे थे इसके लाभ की, उससे पहले हम एक चीज़ और हम जानना चाहेंगे आपसे इसकी पात्रता को लेकर। आपने जैसे बताया कि हर किसी के लिए सीमा अलग है ऋण की, कि जैसे चाहे वो फिशरीज में हो या पशुपालन में हो या फिर सामान्य उसमें। लेकिन इसमें पात्रता क्या होगी, क्या क्या मिनिमम खेत होना चाहिए, मिनिमम पशु होने चाहिए? जैसे कि सामान्य क्रेडिट कार्ड के लिए आपने अभी बहुत अच्छी बात बोली कि बैंक आपको इसलिए नहीं देगा क्योंकि आपकी इनकम क्या है नहीं है, वो बड़ा समस्या हो जाता है, इसलिए लोग उससे दूर भी रहते थे और बड़े जटिल समझते थे। लेकिन क्योंकि बहुत अच्छी एक चीज़ निकाली है सरकार ने किसानों के लिए क्रेडिट कार्ड, तो लेकिन उसके लिए पात्रता क्या तय की गई है?
देखिए, ये इसमें सभी किसान पात्र हैं, चाहे इसमें आपकी अपनी खेती है या फिर किसी दूसरे खेती पर कर रहे हैं, क्योंकि आप देखेंगे कि आप अपने खेत पर भी करते हैं या दूसरे के खेत में करते हैं तो भी उनकी पूंजी की आवश्यकता होती है।
जी।
तो इसमें सभी पात्र हैं जो भी कृषि एवं जो इनके अलाइड एक्टिविटी जो बता रहे थे, पशुपालन, डेयरी, अदर सारे में जो संलग्न है वो सारे इसके लिए पात्र हैं और सभी को मिलता है। इवन जैसे आपने एक चीज़ करेंगे कि कभी कभी क्या होता है कि एक किसान जो है उनके पास कोई धन नहीं होता या कोई चीज दिखा नहीं पाते कि हम क्या व्यवसाय कर रहे हैं, अदर कर रहे हैं, तो इसमें समूह बनाते हैं, जैसे सेल्फ हेल्प ग्रुप करके आप देखते हैं रूरल डेवलपमेंट में सारे स्कीम मिलती है, इसमें भी ज्वाइंट लायबिलिटी ग्रुप बना के किसान एक समूह में ऋण ले सकते हैं।
जी।
उसमें क्या होता है कि जैसे बीस छोटे छोटे किसान हैं, ये भी नहीं कि हम एक कट्ठे में कर रहे हैं या छोटे छोटे बहुत छोटे छोटे किसान हैं, या गौ पालक है तो एक एक गाय है अदर है, तो वैसे भी किसान जो है समूह बना के ज्वाइंट लायबिलिटी ग्रुप बना के ऋण उनको भी उपलब्ध कराया जाता है और उनको भी किसान क्रेडिट कार्ड मुहैया कराया जाता है।
जी डॉक्टर साहब, जैसे कि हम अभी बात कर रहे हैं, इसको कई बार हम जो दूसरे जो सामान्य जो हमारे बैंक के जो कार्ड हैं उसके साथ भी हम इसको कंपेयर कर रहे हैं, तो यहाँ पर हम ये भी जानना चाहते हैं, जैसे कई बार बैंक के जो हमारे बचत खाता के जो कार्ड होता है या दूसरे जो सामान्य क्रेडिट कार्ड्स होते हैं उस पर कार्ड धारक को कुछ बीमा मिलता है या एक्सीडेंट हो जाने पर उस, उसका भी कुछ फ़ायदा होता है, या मृत्यु अगर अचानक हो जाए कार्ड धारक की तो उससे उनको कुछ फ़ायदा होता है। तो क्या किसान क्रेडिट कार्ड के साथ भी ये नियम और शर्तें लागू होते हैं?
हाँ, किसान क्रेडिट कार्ड के साथ भी शर्तें ये है कि उनको भी एक्सीडेंटल इंश्योरेंस का कवरेज मिलता है चीज़ों में, क्योंकि ये किसान क्रेडिट कार्ड जब आप देखेंगे कि जीवन ज्योति योजना और ये सारे स्कीम आई थी उसके पहले से किसान क्रेडिट कार्ड चल रहे हैं और ये इसमें पहले से ही ये आ, इसमें दिया गया है कि उनको ये सुविधा मिलेगी।
जी।
अच्छी चीज़ है कोमल, क्योंकि आमतौर पर इस चीज़ का कई बार लोगों को पता नहीं होता।
बिल्कुल।
ये सामान्य क्रेडिट कार्ड में तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, एक्सीडेंटल कवर है, लाइफ इंश्योरेंस है, मेडिकल भी कई बार जोड़ते हैं, लेकिन ये बहुत अच्छी चीज़ है कि किसान क्रेडिट कार्ड में वही सभी सुविधाएं उपलब्ध हैं।
जी। और डॉक्टर साहब, अगर जैसे कार्ड धारक है उसकी मृत्यु हो गई तो जैसे लोन कार्ड धारक ने लिया था तो उस लोन का भुगतान जो है, ऋण का भुगतान वो किस तरीके से जो वित्तीय एजेंसियां हैं वो किस तरह से लेती?
संस्था है। इसमें जो अगर कि, किसी किसान भाई का अगर मृत्यु हो गया तो इसमें जो चीज़ें होती है कि जो उनके लीगल हेयर हैं उनको भुगतान करना होता है।
हम्म, हम्म।
लेकिन इसमें जैसे आपने देखे कि जीवन ज्योति योजना है जिसमें आपको दो लाख का प्रोटेक्शन मिलता है, क्योंकि ये सेविंग कार्ड से जुड़ा हुआ है, तो जब भी जो भी किसान है बीमित तो है ही, इसके अलावा भी बहुत सारे चीज़ों को हम लोग ने देखते हैं कि जैसे आपने अभी बात किया कि मृत्यु हो गई किसानों का, तो उसमें इस तरह की सुविधाएं हैं कि जो बीमा होता है उसके जो पैसे आते हैं वो तो उनमें एडजस्ट हो जाते हैं।
जी।
बाकी जो पैसा है उनका रिशेड्यूलिंग बैंक कर देती है या फिर उनको भुगतान करना होता है। क्योंकि ये किसी देखेंगे, ये किसान को मैं बताना चाहता हूँ कि किसान की मृत्यु ही वो एक अलग घटना है, लेकिन जो खेती बाड़ी से जुड़े हैं, अदर चीज़ें हैं, इनकम है, उनके पूरे परिवार और आधे कर रहे थे।
जी।
ये बहुत क्या कहते हैं प्रश्न है <laughs> जो बहुत मुश्किल से जवाब दिया जा सकता है इसका।
जी। जी।
जी हाँ, इसमें जैसे कि आपने जीवन की बात होगी तो बहुत बड़ी चीज़ है। भारत सरकार की एक और योजना भी है, फसल बीमा योजना, क्या वो भी इस क्रेडिट कार्ड से किसी तरह से लिंक है?
आप देखेंगे ये चीज़ों को तो अगर प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना है वो हर एक किसानों के लिए पहले आवश्यक थी कि जो भी आप अधिसूचित फसल हैं उसके लिए बीमा बैंक कर देती थी। अभी भी देख रहे होंगे कि आपका बेमौसम बारिश है, जो आपका जलवायु परिवर्तन हो रहे हैं, जिसमें बहुत रिस्क होता है।
जी।
पूरे आपने क्रियाकलाप किए, धन लगाए, पूरे परिश्रम किए और इंतजार रहता है कि हम कब इसकी फसल पके और हम जाके इसको मंडी में बेचते हुए हम इसकी इनकम लाएं। लेकिन प्राकृतिक आपदा के कारण उनकी कभी कभी फसल बहुत नुकसान हो जाती है। तो ऐसे में जो है सरकार ने प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना भी चला रही है, उसमें सभी बीमित किसानों को अधिसूचित फसल के लिए अगर ऋण लिए हुए हैं तो उनको आवश्यक रूप से बीमा हो जाती है। इसमें यह सुविधा दी गई है कि इसमें आपको प्रीमियम जो है वो आपको क्रेडिट कार्ड से अतिरिक्त लिमिट मिलेगा। जैसे आपने अगर लिमिट में आप दो लाख का पहले ले चुके हैं और बीमा राशि अगर दो हजार रुपये और आपको जमा करना है तो आपको दो हजार रुपये अतिरिक्त लिमिट आपको बैंक आपको मुहैया कराएगी, वो भी सात प्रतिशत ब्याज दर पर।
जी हाँ, ब्याज दर की बात हो रही है और जो कि बहुत ज़रूरी है, इस पर हम आएंगे क्योंकि यही सबसे बड़ा फैक्टर होता है कि ये सब कितना ब्याज देना पड़ेगा, बड़ा वो चुकाएंगे कैसे।
हम्म।
एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, उनका प्रश्न पहले ले लेते हैं। हेलो
मैं उत्तराखंड से बोल रहा हूँ जी। मेरा एक सवाल है, अगर किसी किसान ने क्रेडिट कार्ड ले रखा है और पैसा सारा निकाल दिया क्रेडिट कार्ड से, अगर उसकी मृत्यु हो जाती है तो उसका भुगतान परिवार वालों को करना पड़ता है, सरकार माफ़ कर देती है?
जी, अगर आपने शायद लगता है अभी लेट ट्यून इन किया, हमने जस्ट इसी प्रश्न का उत्तर पर हम अभी चर्चा हमने खत्म की कैसे होगा। ब्रीफ में आपको बता देते हैं कि उसमें कुछ बीमा भी होता है किसान का, उसके एडजस्ट हो जाता है और उसकी रीशेड्यूलिंग हो जाती है, जैसा कि सर ने अभी बताया था। हम लोग ब्याज दर पे बात कर रहे थे सर। ब्याज दर जैसे कि जो सामान्य क्रेडिट कार्ड है उसकी बहुत ज़्यादा होती है। अगर आप चूक जाते हैं एक महीने के अंदर उस अपने जो आपने इस्तेमाल किया है अपने क्रेडिट कार्ड की जो लिमिट के अंदर, उस पर बहुत ज़्यादा ब्याज आपको देना पड़ जाता है। बैंक बहुत अच्छा खासा चार्ज लेता है, इसलिए क्रेडिट कार्ड को काफ़ी लोग पसंद नहीं करते हैं। तो किसान क्रेडिट कार्ड की जो ब्याज दर है वो क्या है और उसका भुगतान जो है मुख्य रूप से किस तरह से किया जाएगा, वो हम चाहेंगे विस्तार से बताएं।
हाँ देखिए, आप अभी दो कार्डों का अभी भी आपने देख रहे थे कि क्या अंतर है, तो बता देना बहुत जरूरी है।
जी।
जो जनरल क्रेडिट कार्ड आप बैंक मुहैया कराती है उसमें जो ब्याज दर जो होते हैं वो चौदह से छत्तीस प्रतिशत के दर पर आपको वार्षिक लिया जाता है। आप जितने आप भुगतान में देरी करेंगे उसकी ब्याज दर बढ़ते जाती है, प्लस आपका सिविल स्कोर भी खराब होता है। इसमें सरकार ये ध्यान दिया हुआ है कि आपको कम से कम दर पर सरल तरीके से जब आपकी आवश्यकता हो उस आधार पर आपको धन मुहैया करा जाए। तो इसमें जो किसानों को जो दिया गया है कि आपके अभी लिमिट रखा गया है कि प्रत्येक किसान तीन लाख तक का ऋण है वो सात प्रतिशत ब्याज दर पर मिलेंगे। कभी कभी किसान की ज्यादा धन की आवश्यकता होती है तो उसमें भी सरकार ये ध्यान देती है कि अगर ज्यादा धन मिला है तो उसकी भी ब्याज दर भी बहुत ज्यादा ना हो, तो वो भी आठ सवा आठ परसेंट होता है तीन लाख से ऊपर वाले का, लेकिन तीन लाख तक का सात प्रतिशत ब्याज दर पर उपलब्ध है।
जी।
और किसान भाई अगर समय पर भुगतान कर देते हैं जो समय निर्धारित किया गया है, या जब आप फर्स्ट लोन डिसबर्समेंट लेते हैं, मतलब फर्स्ट निकासी करते हैं लिमिट के बाद, तो उसके एक साल के अंदर अंदर तक भुगतान कर देते हैं तो तीन प्रतिशत की अतिरिक्त आपको सहायता दी जाती है। उसको पीआरई प्रॉम्प्ट रिपेमेंट इंसेंटिव कहते हैं कि समय पर आप भुगतान किए, उसको हम प्रोत्साहन के रूप में तीन प्रतिशत और आपको दिए, तो आपको चार प्रतिशत ब्याज दर पर आपको पूरे जो है तीन लाख तक की मुहैया करा जाती है।
जी।
और इसमें सबसे बड़ी खूबी है जो हम अभी चर्चा करेंगे कि इसमें आप लिमिट बना रहता है, ऐसा नहीं कि आज आप जमा किए और कल फिर आप शुरू हो जाइए।
जी।
तो यह लिमिट आपकी लाइफ के लिए बन गई है, लाइफ के लिए बनी रहेगी। तो इसमें केवल किसान ये है कि जब आपके पास धन आए आप जमा करिए, जीरो कीजिए और उसी दिन से फिर लीजिए। जिस दिन आप जीरो करेंगे दूसरे दिन आप लेंगे तो वहां से फिर एक साल का अवधि शुरू होगा।
तो जैसे डॉक्टर साहब सामान्यतः क्या होता है, जब हम सामान्य कार्ड यूज़ करते हैं तो उसको जब हम ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं तो उसकी लिमिट बढ़ती चली जाती है, तो क्या किसान क्रेडिट कार्ड के साथ भी ऐसा होता है?
हाँ, ऐसा है कि क्योंकि आपका किसान क्रेडिट कार्ड की लिमिट कॉन्फिडेंस बैंक को बढ़ता है, तो थोड़ा सा बैंक जो है इसमें जैसे जैसे आप जितना कार्ड यूज करेंगे और जितनी अच्छी आपकी रिपेमेंट होगी तो उसमें आपकी सारी सुविधाएं बैंक में ऐड होते जाएगी, लिमिट बढ़ता जाएगा। और इसमें किसान क्रेडिट के, के माध्यम से केवल हम फसली ऋण या शॉर्ट टर्म लोन नहीं देते हैं, इसमें हम मीडियम टर्म लोन भी इसमें जुड़ा हुआ है, जो आपको कोई अब टेक्नोलॉजी के लिए आप छोटी छोटी आवश्यकताओं के लिए अगर कोई दो साल के लिए तीन साल के लिए कोई इक्विपमेंट खरीदते हैं या कोई और काम करते हैं, या आपके लिए कंजम्पशन लोन है कि आप मार्केट में रखना चाहते हैं। बहुत सारे किसान ऐसे होते हैं जब उसको बाजार भाव नहीं मिलते, बाजार भाव उनको बहुत कम होता है उस टाइम जब उनके उपज आते हैं मार्केट में। तो इसमें किसान क्रेडिट कार्ड में यह भी सुविधा दिया गया है कि आप जो है वेयर हाउसिंग में, जो रजिस्टर्ड वेयर हाउसिंग है या जो रूरल वेयर हाउसिंग है, आप उसमें जमा कीजिए और उसके अगेंस्ट में आपको छः महीने के लिए अतिरिक्त आपको लोन मिलेगा।
जी।
तो ये सारी भी सुविधाएं हैं, बहुत सारे हैं। अगर मान लिया जाए नेचुरल कैलामिटी हो गया, उस टाइम आप फसल जो हुआ आपका नया प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के अंतर्गत बीमा राशि भी मिली लेकिन पूरा नहीं हो पाया, या आपको फिर है कि हमको आगे कैसे हम करेंगे, चक्र खराब हो जाएगा क्योंकि आपका जो चक्र है वो चलना चाहिए, तो इसके आधार पर जो है रीशेड्यूलिंग भी होता है इसमें। तो रीशेड्यूलिंग में भी हम लोग उसमें भी पीआरआई देते हैं। तो अगर आपको पाँच साल के लिए तक अगर बहुत कैलामिटी हुआ जिसमें पचास प्रतिशत से ज़्यादा जो है नुकसान हो गया, तो पाँच साल के लिए वो जो है वो रीस्ट्रक्चर्ड हो जाते हैं लोन और आपको एक नया केसीसी मिलेगा। तो
जी हाँ, ये डॉक्टर साहब एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं, आइए उनका प्रश्न जान लेते हैं जल्दी से। हेलो, नमस्कार, स्वागत है आपका कार्यक्रम में।
हाँ सर नमस्ते।
अपना नाम बताइए और कहाँ से बोल रहे हैं आप?
मैं गुरुनाथ बोल रहा हूँ ठाणे महाराष्ट्र से।
जी गुरुनाथ जी, सवाल पूछें अपना।
हाँ सर, ये जो किसान क्रेडिट कार्ड है, जैसे कि मतलब कोई किसान बैंक में एक लोन लेने जाता है तो क्या कोलेटरल मतलब क्या लैंड उसका ज़मीन मतलब उसकी गारंटी ली जाती है, क्या है सर?
हाँ देखिए, बहुत अच्छे प्रश्न पूछे हैं चीज़ों को के लिए क्या क्या चीज़ें होती है कि बहुत बहुत किसानों को बहुत जानकारी के अभाव में बहुत हेजिटेशन होता है और बैंक के पास वो जाते नहीं है। तो सरकार की यही कोशिश है कि किसान भाई पूरे जानकारी प्राप्त करें और बैंक के पास जाएं। तो इसमें जो है कि आप एक लाख साठ हज़ार तक के लिए आपको कोई कोलेट्रल की आवश्यकता नहीं होगी, आपको कोई चीज़ बंधक रखने की ज़रूरत नहीं होगी। एक लाख साठ हज़ार से जितने ऊपर हैं तो आपको केवल उसी चीज़ों को बंधक, जैसे आपका लैंड है, लैंड पर खेती हो रही है तो उसकी आपको वो बंधक रखेंगे, वो चार्ज उस पर क्रिएट कर देंगे। तो ये एक लाख साठ हज़ार तक का भी है जिसमें आपके कोई आपके कोलेट्रल देने की जरूरत नहीं है।
जी हाँ डॉक्टर साहब, इसमें कोलेट्रल की बात तो हो ही गई कि क्या गिरवी रखा जाता है उस पर, लेकिन अब आते हैं कि ये मिलेगा कैसे। बहुत ज़रूरी ये हो जाता है कि क्या ये सामान्य सभी बैंकों में मिलता है, कोई खास बैंक बनाए गए हैं इसके लिए, कहाँ से मिलेगा। इसके फ़ायदे तो बहुत सारे हमने गिनाए हैं, बहुत कुछ है और बहुत सारे लोग इस्तेमाल भी कर रहे हैं, लेकिन कोई नया किसान भाई अब लेना चाहता है इसे, कार्यक्रम सुना उसे बहुत अच्छा लगा कि ये बहुत आसान चीज़ भी है, पर क्या इसको मिलना भी उतना ही आसान है कि हर किसी के आसपास ही मिल जाए?
देखिए, हमारे साथ सरकार जो है एक मुहिम चलाई रहती है। जब देखेंगे कि कोविड के टाइम में भी हम लोग ने स्पेशल कैंपेन चलाया था कि हर एक किसानों को, सरकार बैंकों को टारगेट दिया गया है कि जितने पीएम किसान बेनिफिशियरी हैं सभी को केसीसी से सेचुरेट करना है। तो पहले हम लोग रखे हैं, लेकिन हम लोग का ये टारगेट है हर एक किसान के हाथ में किसान क्रेडिट कार्ड हो, तो हम लोग मुहिम चलाए रखते हैं। लेकिन एक हम लोग ये भी देखे हैं कि बैंक के पास हेजिटेशन बैंक किसानों को होता है कि हेजिटेट करते हैं, हम जाए या ना जाए, उनमें एक रहती है कि पता, पता नहीं हम जाएंगे तो नहीं जाएंगे, उसको कैसे मॉनिटर करेंगे।
जी। हम्म।
तो सरकार में इसमें टेक्नोलॉजी का बहुत सारा समावेश किया है। जैसे अभी जन समर्थ पोर्टल बना हुआ है, उसके आधार से किसान जो है, या अभी जो है कृषि बंधु ऐप जो कृषि मंत्रालय बना रही है, उसके माध्यम से किसान जुड़ेंगे ताकि फेसलेस कॉन्टैक्टलेस जो कहते हैं उसको लोन हम दिमाग करेंगे, क्योंकि ये किसानों का है कि एक तो डर होती है उसको कम करे, जो जाने में उनको डॉक्यूमेंटेशन में दिक्कत होती है, प्लस वहां जाके बहुत सारे हरास होते हैं। तो इस चीज़ों को कम करने के लिए टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा इसमें समावेश किया जा रहा है और अभी भी है।
जी।
आप जन समर्थ पोर्टल पर अप्लाई करें ताकि आप उसको सरकार भी मॉनिटर करती है और बैंक भी आपको प्रॉपरली आपको सारा चीज़ आपको किसी किसान क्रेडिट कार्ड एक समय अवधि के अंतर दिया जाएगा। समय अवधि उनको चौदह दिन के लिए दिया गया है कि चौदह दिन के अवधि में आपको मिल पाए।
जी आ, किसान क्रेडिट कार्ड किसानों के लिए किस तरह से लाभकारी हो सकता है, इस विषय पर आज हमने ढेर सारे अपनी जो जिज्ञासा है, बहुत सारे प्रश्न थे जो हमने डॉक्टर साहब से पूछे और ऐसे बहुत सारे श्रोता थे जो हमसे इस कार्यक्रम में टेलीफोन लाइंस के माध्यम से जुड़े। इन सभी सवालों का जवाब देने के लिए और डॉक्टर साहब हमारे स्टूडियो में आने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद।
इसी के साथ जो है हमारे आज के कार्यक्रम का समय यहीं पर पूरा होता है, लेकिन जाने से पहले अपने सभी श्रोताओं को बता दें कि कार्यक्रम से संबंधित यदि कोई भी सुझाव, प्रतिक्रिया आप हम तक पहुंचाना चाहते हैं तो आप हमें ईमेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है K K B on gold at the rate Gmail dot com. और आज के इस अंक से मुझे यानी कोमल, और हमारे इस कार्यक्रम के प्रस्तुतकर्ता शिवनंदन लाल के साथ हमें दीजिए कार्यक्रम से इजाज़त।
मुझे अरविंद को
फिर होगी आप सभी से मुलाकात।
नमस्कार।
नमस्कार।
इस कार्यक्रम के प्रायोजक थे कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय, भारत सरकार।
ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी, ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी। लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी, लक्ष्य हमारा हर किसान की आमदनी दुगनी। ऐसी नई नई तरकीबें अब हमको है चुननी।